नमस्कार। कोरोना वायरस की मार झेलने के बाद bollywood के एक्टर शाहिद कपूर की फिल्म jersey इसी महीने 14 अप्रैल के दिन सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली थी। हालांकि शाहिद कपूर की jersey की रिलीज डेट मेकर्स ने एक बार फिर से बदल दी है। अब ये फिल्म 14 अप्रैल के बजाय 22 अप्रैल के दिन थिएटर में दस्तक देगी। रिपोर्ट्स में बताया गया है कि फिल्म की रिलीज डेट को बदलने का फैसला मेकर्स ने काफी जल्दी में लिया है। ऐसे में अब सोशल मीडिया पर चर्चा होने लगी है कि शाहिद कपूर की jersey ने Kgf 2 और beast के आगे घुटने टेक दिए हैं। शाहिद कपूर कई दिनों से फिल्म jersey का प्रमोशन करने में लगे हुए थे। ट्रेड एनालिस्ट तरण आदर्श ने अपने ट्विटर हैंडल पर जानकारी देते हुए बताया कि फिल्म अब 22 अप्रैल को रिलीज होगी। स्टेक होल्डर्स ने यह फैसला बीती रात ही किया। ये पहली बार नहीं जब jersey की रिलीज डेट को बदला गया हो। इससे पहले भी फिल्म की रिलीज डेट मेकर्स ने कई बार बदली है। शाहिद कपूर की jersey पहले 14 अप्रैल के दिन रिलीज होनी थी। इसी दिन Yash और sanjay dutt की फिल्म Kgf chapter 2 और विजय की beast भी सिनेमाघरों में दस्तक देगी। बॉक्स ऑफिस पर इन तीनों फिल्मों के महा क्लैश को देखने के लिए दर्शक बेताब थे। हालांकि अब jersey के मेकर्स ने अपने हाथ पीछे खींच लिए हैं। अब ये फिल्म Kgf chapter 2 और beast की रिलीज के एक हफ्ते बाद यानी 22 अप्रैल के दिन सिनेमाघरों में पहुंचेगी। कहना गलत नहीं होगा कि Kgf 2 के सामने आने से bollywood अब डर रहा है। Yash की Kgf 2 इस साल की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक है। ऐसे में इस फिल्म के सामने दूसरी फिल्म को लाना बेवकूफी का काम है। इन दिनों साउथ इंडस्ट्री का दबदबा कुछ ज्यादा ही देखने को मिल रहा है। RRR, पुष्पा की बैक टू बैक सफलता के बाद साउथ का क्रेज दर्शकों में बढ़ता ही जा रहा है। bollywood भी साउथ इंडस्ट्री के आगे पानी भरता दिख रहा है। बहरहाल फिलहाल ये तो देखने वाली बात होगी कि Kgf 2 बॉक्स ऑफिस पर सुनामी लाने में कितना कामयाब हो पाती है। वैसे आप Kgf 2 को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
हमेशा बहुत प्योर वे में मुझसे डिस्कस करते थे। मेरी मॉम भी हमेशा से कलाकार थी, तो वो हमेशा कलाकारी की बात करते थे, वो बिजनेस की बात इतना शायद जानते ही नहीं थे, अ, मुझसे करने के लिए। तो वो शायद मैंने खुद समझा है पिछले, ये जो बैठे हैं ना मेरे साथ, इनको मैं 18 साल से जानता हूँ। 18 साल, 12, 13, 15 साल, जब we met से पहले आए थे ये, तो हाँ I think 15 साल हो गए। और जब भी मुझे कुछ भी नंबर्स का पता करना होता तो मैं इनको फ़ोन करता था। और अब फाइनली ये अपनी पहली फिल्म प्रोड्यूस कर रहे हैं, so I am very proud of Aman. ताली बजा दो यार, प्रोड्यूसर ने thank you sir.
Guys, let's, yeah.
आपका भी पहला दिन आएगा, लोग ताली बजाएंगे, अच्छा लगेगा, you know. सो, um.
सो, हमेशा नंबर्स ये मुझे बताते थे और धीरे धीरे समझाते भी थे कि you know अलग अलग जॉनर्स होते हैं, उनके लिए अलग अलग तरह की ऑडियंस होती है। मेरे लिए सबसे ज़रूरी ये है कि मेरी फिल्म की जो ऑडियंस है मैं उसको मैक्सिमाइज़ कर पाया या नहीं। जितने लोग इस फिल्म या इस सब्जेक्ट को देख सकते थे, समझ सकते थे या इंटरेस्टेड होते, वो इस सब्जेक्ट को देखते हैं या नहीं, और मेरी फिल्म की क्वालिटी कितनी अच्छी है। Because जब फिल्म की क्वालिटी बेहतरीन होती है तो वो अपनी ऑडियंस से ज़्यादा बाहर तक जा सकती है। तो एक आपकी कोर ऑडियंस होती है और एक एक वाइडर ऑडियंस होती है जो कोई भी अच्छी फिल्म देखना पसंद करती है। और तीसरी चीज़ है कि आपकी अपनी एक ऑडियंस होती है जो आपको पसंद करती है as an actor, you know. So it's a mixture of all these things. Of course box office is very important. मुझे यही लगता है अब कि मेरी जो भी फिल्म आए वो मैं जितने ज़्यादा लोग उसको समझ सकें या रिलेट कर सकें मैं चाहूँगा, क्योंकि कबीर सिंह के बाद एक वाइडर ऑडियंस बेस है और बहुत प्यार मिला मुझे। तो एक्चुअली मैंने इस फिल्म को इसी पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया कि जितना प्यार मुझे मिला, जितना इमोशनल मुझे फील हुआ, अगर मैं वो वापस ऑडियंस को इस कहानी के थ्रू, इस कैरेक्टर के थ्रू दे पाऊँ कि जब वो फिल्म देखकर ऑडियंस बाहर जाए तो उन्हें लगे कि उनको एक you know एक होलसम फिल्म मिली और कहीं दिल को छुए वो फिल्म। तो मैंने वो सोचकर ये फिल्म की है, because actually जब आप दिल को छू जाते हैं तो नंबर्स ना वो इम्पोर्टेंट नहीं होते, वो आ जाते हैं, लेकिन दिल को छूना बहुत इंपॉर्टेंट है। हम फिल्में शायद इसी वजह से बनाते थे और अब भी बनानी चाहिए।
शायद आपने पापा का जिक्र किया अ, अभी थोड़ी देर पहले, one of the finest actors माने जाते हैं हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के। अ, एक चीज़ अगर मैं आपसे जानना चाहूँ कि आपने बेस्ट क्वालिटी क्या इम्बाइब की है अपने पापा से, अ, बतौर एक्टर या बतौर सन, अ, क्या बताना चाहेंगे? वो आपको डायरेक्ट भी कर चुके हैं पहले और फिर से काम करने का मौका मिला है, तो क्या कहना चाहेंगे एक बेस्ट क्वालिटी जो आपने इम्बाइब की उनसे?
उनके अंदर बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं, अ, लेकिन एज अ प्रोफेशनल मैंने उनसे जो इम्बाइब किया है वो ये है कि मैंने उनका जो वर्क एथिक है और जो अपने काम की तरफ एक एक इनोसेंस होता है कि आप ऐसे हर चीज़ को अप्रोच करते हैं जैसे शायद आपकी पहली फिल्म है, वो मैंने अपने डैड में देखा है। वो कभी ऐसे नहीं बिहेव करते कि अब तो मैं प्रोफेसर या प्रिंसिपल हो गया हूँ, वो हमेशा स्टूडेंट की तरह ही अ, हर अप्रोच, हर फिल्म को, हर कैरेक्टर को अप्रोच करते हैं। और अ, उनके जैसे दिग्गज कलाकार अगर इतना हम्बल रह सकते हैं तो हमारी क्या औकात। मैंने यही सिखाया।
Hello Shahid sir, in front of you. Yeah.
What's up brother?
Yeah. So the trailer 2 is also looking fantastic. So congratulations to the team.
Thanks यार, पहले किसी इंसान ने रिस्पॉन्स तो दिया, हम लोग तो ये सोचे जवाब तो दे देंगे पर लगा कैसा। <laughs> So I am so happy you liked it, thank you.
Yeah, no. Being a cricket fan, uh, it's look fantastic and uh, अभी तो यंग हूँ फिर भी रिलेटेबल लग रहा है। तो या सो माय क्वेश्चन नहीं बिल्कुल नहीं।
अभी तो यंग हूँ, मतलब शादी नहीं हुई तेरी, शादी के बाद सडनली ओल्ड हो जाएगा तू, देखना तो।
<laughs> Okay so the question is cricket में टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है एंड uh, जैसे कि हमने देखा कि मूवी एक दो बार पोस्टपोन हुई दिसंबर में, फिर अभी फोर्टीन। खैर आज के टाइमिंग क्लैशेस के बारे में तो छोड़ ही देते, बट uh, मेरा क्वेश्चन यही था कि मूवी में दिखाया गया है जो आप कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, क्या आपको लगता है कि करियर में भी एक शिफ्ट लाने के लिए टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है?
मुझे ना मेरे काफ़ी एक बहुत करीबी, बहुत सीनियर लाइक फैमिली मेंबर थे, उन्होंने कहा था कि जिन लोगों को ज़्यादा जल्दी सक्सेस मिल जाती है, they are like you know very strong trees. और अगर आप देखें जब भी ज़ोर की हवा चलती है तो बड़े पेड़ गिरते हैं, छोटे पेड़ नहीं गिरते, वो ऐसे मूव करके एडजस्ट हो जाते हैं। और बड़े पेड़ जो होते हैं, जो बहुत स्ट्रांग होते हैं, वो गिर जाते हैं because they don't know how to be mobile you know. And उन्होंने यही कहा था कि जब आपको जल्दी सक्सेस मिलती है तो आप बहुत, आपको समझ ही नहीं आता कि ज़िंदगी में कभी-कभी you know time के साथ थोड़ा एडजस्ट करना ज़रूरी है। और जब थोड़ा लेट सक्सेस मिलती है तो क्योंकि आप शुरुआत से ज़िंदगी को फ्लेक्सिबली जीना सीख लेते हो कि भाई कभी सक्सेस आएगी कभी फेलियर आएगी, तो लाइफ में आप चलते रहते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होता। तो मुझे उससे ये सीख मिली थी कि कभी-कभी थोड़ा लेट अगर सक्सेस आए तो शायद वो ज़िंदगी के लिए बेहतर है, because इंसान भी तो अच्छा बनना है और कुछ सीखना भी तो है। सिर्फ सक्सेस लेके क्या करेंगे, हलवा बनाएंगे उसका, ज़िंदगी भी तो जीनी है।
जी। अ, शाहिद, मेरा सवाल आपसे है यहाँ बाप।
कैसी हैं आप?
जी बस ठीक हूँ।
इतनी खूबसूरत लग रही हैं आज आप।
Thank you, thank you बेटा।
ये जो बिंदी लगाई है ना आपने, आपने गेम कर दिया है। हाँ?
Thank you, thank you.
तो साइड में तू क्यों शर्मा रहा है? तूने थोड़ी बिंदी लगाई है।
जी। जी, तो मेरा मेरा सवाल आपसे ये है, अभी अभी आपने कहा कि आपके माता पिता दोनों बहुत, मेरा दो सवाल है एक इसी से जुड़ा हुआ। आपने कहा कि मेरे माता पिता दोनों बहुत टैलेंटेड एक्टर्स थे, तो क्या कहीं कोई है, sorry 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 sorry
हैं, हैं, वो हैं। आप थे बोलेंगे मुझे घरे चपेट पड़ेगी, तू होगा थे, हम तो हैं। My parents are still very much in the zone.
sorry दोनों बहुत अच्छे टैलेंटेड हैं, तो तो क्या कहीं जो आपने कहा कि उससे कम मैं होड़ नहीं दे दूं, दूंगा, जो आपका जो डायलॉग है, और आपके, आपकी, आप क्योंकि आप खुद पिता बन चुके हैं, तो क्या आपके बच्चों, जैसे किट्टू ने आपकी पूरी जिंदगी बदल दी एक jersey को लेकर, उसी तरह क्या आपके बच्चों ने कुछ ऐसा किया जिसने आपको कुछ आप में बदलाव लाया?
Thank you जी। सबसे पहले तो आपका बहुत अच्छा सवाल है और uh, मुझे लगता है कि अगर मैं एक बाप नहीं होता तो मैं शायद इस फिल्म को नहीं निभा पाता जिस तरीके से मुझे निभाना था। uh, शायद ये फिल्म भी मेरे दिल को इसलिए छू गई क्योंकि अब मैं एक पेरेंट हूँ, तो मुझे वो रिश्ते, वो रिश्ता समझ में आता है। क्योंकि जब आप बेटे होते हो ना तो आपको कभी समझ में नहीं आता <laughs> कि बाप को क्या फील होता है। चाहे आप कितना भी कोशिश करें, वो आपको हमेशा ऐसा लगता है why doesn't he understand me, why does he do this, why does let me be me, I want to be me, ये सब एक तरफ लगता है। लेकिन जब आप बाप बन जाते हो ना तो आपको सब समझ में आने लगता है कि आपके फादर या आपके मदर आपको जो भी कहते थे वो क्यों कहते थे। Because एक पेरेंट का जो अपने बच्चे की तरफ जो एक इमोशन है लाइक like, मुझे ऐसा लगता है कि you know जब आप अपने थर्टीज़ में पहुंच जाते हो तो आपकी ज़िंदगी एक खुली किताब होती है जो आप कहीं बीच में हो you know अगर सौ पेज की पन्ने की किताब है तो आप कहीं चालीस पचास पेजेस पे हो, आपका हर रिश्ता जो है वो चालीस पचास पेजेस का बैगेज लेके चल रहा है। लेकिन जब बच्चे आते हैं तो वो एक नया रिश्ता होता है, उसको आप वन से फिर से स्टार्ट कर सकते हो और वो बागडोर आपके हाथ में होती है कि आप उसको कैसे निभाना चाहते हो। तो I think उसके अंदर एक इनोसेंस होती है जो बचपन में आपको महसूस होता था अपने रिश्तों के बारे में, वो आप फिर से एक्सपीरियंस कर सकते हो as a parent, you know. So वो चीज़ मैंने आफ्टर बिकमिंग अ पेरेंट समझी कि यार ये तो बच्चा इनोसेंट है, मैं जैसा रहूँगा ये मुझसे वो सीखेगा और हमारी रिलेशनशिप you know मेरे में उसका दारोमदार मेरे ऊपर है, you know जब मैं बच्चा था तो मेरे पेरेंट्स के ऊपर था उसका दारोमदार, you know. सो वो बहुत बड़ी चीज़ है जो मैंने सीखी है। और uh, दूसरा पार्ट क्या था आपके सवाल का?
जी, वो था कि अ, क्या पेरेंट्स जो कि बहुत अच्छे एक्टर तो एक्टर और सुपरस्टार तो आप बनते ही क्योंकि आप बहुत हैंडसम हैं, बहुत <laughs> गुड लुकिंग हैं।
अब मैंने आपको खूबसूरत बोला तो आप भी कॉम्प्लीमेंट दे रही हैं आप उसमें, thank you.
अरे नहीं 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 मैं मैं ऑनेस्टली कह रही हूँ।
मुझे जो चाहिए था मुझे मिल गया।
जी जी, लेकिन लेकिन एक्टर होने का कितना आपके ऊपर वो था, प्रेशर था कि?
प्रेशर नहीं था एक्चुअली, मुझे लगा ही नहीं था मैं एक्टर बन पाऊंगा, um, क्योंकि एक्चुअली ज़्यादातर लोग जानते ही नहीं थे कि मैं डैड का बेटा हूँ, क्योंकि मेरे पेरेंट्स सेपरेटेड थे और मैं बॉम्बे में नहीं रहता था, मैं बॉम्बे में काफ़ी लेट आया और you know mom single parent थी, you know मैं और ईशान, मैं थोड़ा बड़ा था, ईशान तो बहुत ही छोटा था, um, तो मैंने कभी किसी को बताया भी नहीं और तो मुझे पता भी नहीं था कि लोग एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे। तो एक्चुअली फर्स्ट फिल्म जब मिल गई मुझे और बन गई तो लोगों ने जाके थोड़ा you know वो टाइम पे I think Google होता था, नहीं होता था वो टाइम पे, I don't know if it was there, but nobody नहीं था ना 2003, रीडिफ, याहू, याहू, हाँ, तो वही तो सर्च इंजन्स I think इतने नहीं थे, तो you know लोगों ने जाके पता किया कि ये कौन है, तो पता चला अच्छा ये ये है। तो वो एक्चुअली मेरे डेब्यू के बाद हुआ, तो मुझे तो लगता ही नहीं था कि मुझे मौका मिलेगा, you know like Mrunal तो फिर भी टीवी की बहुत बड़ी स्टार है, you know मैं सीरियसली कह रहा हूँ, honestly, you know she was very very popular on TV, but मेरे लिए तो ऐसे ही था, ये मेरी पहली पिक्चर नहीं चली तो मेरा तो मतलब एकदम आउट हो जाऊंगा मैं। So so I I think it's a blessing that I am an actor. और मुझे ल-, मैं जानता हूँ लोग शायद ना माने इस बात को क्योंकि मेरे पेरेंट्स टेक्निकली एक्टर्स हैं, लेकिन वो ज़्यादा लोगों को नहीं जानते थे।